हलो और वेलकम टू मैं यूट्यूब चैनल मेरा नाम है रहान और आप देखने हैं टेक्निकल इन्फोर्मेशन आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ आपसे रियलमी 3 के बारे में जो रियलमी 3 को लेके कुछ लीक सामने आई हैं और नए अपडेट्स आये हैं उसके बारे में आज बात करेंगे इस वीडियो में और जानेंगे क्या-क्या है वो अपडेट्स और कब तक आने वाला है ये फोन वीडियो में आगे बढ़ने इस पहले मैं आपसे रिक्विस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कराए तो प्लीज इस रेट कलर के बटन को दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथी साथ बेल आइकन को भी आने वाला है मतलब कि यह फून हमें नौवेंबर महीने के लास्ट में देखने को मिल जाएगा जैसा कि हमने रियल मी 2 और रियल मी 2 प्रो में देखा था कि रियल मी 2 लाउंच हुआ था 20th of August को और यहां पर जो रियल मी 2 प्रो लाउंच हुआ था वो 28th of September को लाउंच कि यह फून नौवेंबर महीने के लास्ट वीक में देखने को मिल जाएगा इसी महीने नौवेंबर में लास्ट तक हमें यह फून इंडिया के मार्केट में देखने को मिल जाएगा उसके बाद जो दूसरी चीज़ इसके प्रोसेसर को लेकर जो लीक सामने आई है कि इसमे इस phone का नाम Realme 3 नहीं होगा, जी हाँ, इस phone का नाम Realme 3 नहीं होगा, क्योंकि जो इसके CEO है, माधफसेट, उन्होंने ये चीज़ confirm कर दिये, कि ये Realme 2 और Realme 2 Pro का successor नहीं होने वाला है, एक अलग series का phone होगा, तो अलग series का phone होगा, तो basically इसका नाम भी अलग होगा, जैसे कि हमें Realme 2 और Realme 2 Pro के लावा देखने को मिला, तो अब क्या हमें अगला phone Realme का, Realme C2 देखने को मिल सकता है, ऐसी leak सामने आ रही है, ऐसी बात कही जा रही है, अगला phone Realme C series का होने वाला है, Realme C2 या फिर Realme C2 Pro, इस तरह से हमें अगला phone देखने को मिल जाएगा, और जो चौती बात सामने आई है, इस phone को लेकर, इसके price के बारे में, तो यहाँ पर यह चीज़ कही जा रही है, कि यह phone क्योंकि slider mechanism का होने वाला है, इस तरह की leaks पी सामन प्रो, यह तीन phone launch हुए है, slider mechanism के साथ में, और अब यहाँ पर इसको competition देने आ रहा है, Realme का next phone, Realme C2 या Realme C2 Pro, बात आती है price की, Mi Mix 3 38,000, Lenovo 21,000, और Honor Magic 2 तो फिर 40,000 के आसपर जाता है, अब यहाँ पर जो Realme का phone launch होगा, जाहर सी बात है, वो price range में इन phone से कम होगा, क्योंकि Realme का success होने का, जो main reason है, वो उनकी price range है, क्योंकि वो एक अच्छे specification के साथ पून लाते हैं, और बहुती कम price range में, Helio P60, 9,000 के price में देखने को मिला था, उसके बाद, Snapdragon 660, only 14,000 के price में देखने को मिला, वो भी water drop launch के साथ, जो की, OPPO F9 और Vivo V11 Pro में हमें देखने को मिला था 20 above, 26,000, 23,000 इस तरह के price में, और वो हमें, Realme ने provide करा, only 14,000 में, तो यहां पर हमें 20,000 से कम की range में, Helio P70, bezel-less display, और जो सबसे main चीज, sliding mechanism वाला phone देखने को मिल सकता है, उमेद करता हूँ, वीडियो आपको पसंद आई होगी, information अच्छी लगी होगी, अगर वीडियो पसंद आई है, तो like जरूर करिएगा, और channel पर नए है, तो subscribe भी जरूर करिएगा, ताके आगे आने वाले time में, आपको इस तरह की, नई updates मिलते रहें, तो फिलाल के लिए इ वीडियो में इतना ही, thanks for watching, thank you.